नमस्ते फ्रेंड्स आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर स्वागत है आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग सा डियाइवाई करके दिखाने वाली हूँ जो मैं सित्ता फल जिसे कस्टड आपल बोलते हैं उसके बीजों को लेकर बनाऊंगी इसके लिए मैंन एक मिरर को स्टिक कर दिया है और यह जो सीता फल की जो सीड्स होते हैं उसको मैं एक फ्लावर की शेप देते हुए चारो तरफ इसके मैं स्टिक कर दूँगी इस तरह से चारो तरफ में स्टिक करने के बाद इसको थोड़ी तेर के लिए में सूखने के लिए छोड़ दूँगी जब तक ये सूख रहा है तब तक मैं ये राउंड शेप में काड़ बोर्ड को कट करके चारो तरफ मैंने मास्किंग टेप को लगा दिया है जिससे ये थोड़ा श्ट्रॉंग बन जाए और देखिए ये सूख चुका है इसको उपर मैं अभी ब्लाक अक्रिलिक कलर कर रही ये थोड़ा ब्लाक अक्रिलिक कलर सूखने के बाद इसके उपर मैं अपने फिंगर से गोल्डन अक्रिलिक कलर को लेते हुए चारो तरफ थोड़ा इसको अंटिक लुक देने के लिए इसके उपर मैं इस तरह से डब डब करतूंगी इसी तरह से मैंने काफी सारे फ्लावर्स को तयार कर दिया है जिसे मैं उस ब्लैक शर्कल के उपर स्टिक करके ग्लू के मदद से एक वाल हंगिंग का शेप दिऊंगी इसी तरह से आप भी जो वेस्ट मेटिरियल होते हैं जैसे कस्टोड आपल के सीड हुए काड़बोर्ड पीसेस में इनको इस्तमाल करके घर पे ही बहुत आसानी से एक सुन्दर सा वाल हंगिंग बना सकते हैं अजय हैं आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और इससी का फाइनल लुप होने वाला है अगर आप लोगों को अच्छा लगा है वीडियो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को और एसे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब को दें थैंक यू, थैंक्स फूर वाचिंग